नमस्कार स्टूडेंट्स, आज मैं निशांत कपूर एक बार फिर से एक छोटी सी कहानी जिसमें एक बहुत बड़ी बात आपके साथ शेयर करने आया हूं। आपने टाइटल पढ़ लिया होगा, रिजल्ट के रिगार्डिंग ये वीडियो है। काफ़ी लोगों का कहना है कि रिजल्ट आज यानी कि संडे यानी कि 13 फरवरी को आएगा। काफ़ी लोगों का कहना है 15 फरवरी और काफ़ी लोग ऐसा मानते हैं कि रिजल्ट एंड में आएगा। और ये सारे के सारे फ़ोन कॉल्स जो हैं ये सब nta को किए गए हैं और वहीं से ये सब जवाब आए हैं। तो देखना ये है कि अब रिज़ल्ट कब आएगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर दो चीज़ें रिज़ल्ट लेट आने में जो थी, दो चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी हुई। सबसे पहली अच्छी चीज़, आप लोग भी कमेंट में सेक्शन में लिख के या टेलीग्राम पर मुझे बताइएगा कि आपको इस लेट रिज़ल्ट से क्या सीखने को मिला। नंबर एक जो मैंने फील किया स्टूडेंट्स के अंदर पेशेंस लेवल, जो एक टॉलरेंस जो पार थी वो बहुत बड़ी है। तो पेशेंस लेवल और टॉलरेंस का बढ़ना आपको बहुत सक्सेसफुल कर सकता है ज़िंदगी में। तो इसका क्रेडिट भी हम जाने अनजाने जो हैं nta को ही देंगे। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ कि एक आपने इंतज़ार करने की अगर मैं बात कहूँ तो, या फिर आपने अपना फ्यूचर डिसाइड करने की, मतलब इतना समय मिला तो शायद आप अपना आगे का भी चीज़ें डिसाइड कर पाए होंगे कि अगर फॉर एग्जांपल अगर nta plan A अगर किसी भी रीज़न से अगर नहीं चलता तो दोबारा से प्लान ए पर ही फोकस करना है या प्लान बी पर शिफ्ट करना है। तो टाइम मिलना जो मिला है ये एक ब्लेसिंग है जो कि आपको मिली है और यहाँ से आपने बहुत कुछ निकाला होगा। इसके अलावा और क्या सीखा आपने वो ज़रूर मुझे टेलीग्राम के थ्रू बताइएगा। और एक और चीज़ मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहता हूँ, मोटिवेशन भी मैं यहाँ पर देना चाहता हूँ, संगति, आपकी कंपनी। जी हाँ, अगर आपकी संगति अच्छी है तो आप अच्छे ही बनेंगे, अगर आपकी संगति ख़राब है तो आप ख़राब ही बनेंगे। आपकी कंपनी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर आप 5 लोगों के बीच में बैठे हैं और 5 रईस, 5 अमीर लोगों के बीच में बैठे हैं, 5 सक्सेसफुल लोगों के बीच में बैठे हैं, तो इस बात की 100% गारंटी है कि छठे रईस या छठे जो शक्तिशाली आदमी होंगे वो आप होंगे उस ग्रुप के। लेकिन अगर आप 5 मूर्ख इंसानों के साथ बैठे हैं या 5 उन इंसानों के साथ बैठे हैं जिनका चाल चलन या जिनका रहन सहन ठीक नहीं है, तो यकीन मानिएगा कि छठे इंसान आप ही बनेंगे। तो अब डिसाइड आपको करना है कि संगति कौन सी चुननी है और किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को आगे लेकर जाना है। रिजल्ट बहुत जल्दी आएगा, आप पास भी ज़रूर होगे और आप हिंदुस्तान के असिस्टेंट प्रोफेसर भी ज़रूर बनेंगे। बस हिम्मत मत हारिएगा, हिम्मत मत छोड़िएगा, लगे रहिएगा। ये नहीं कुछ और, कुछ और नहीं कुछ और, लेकिन कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर कर लेंगे अपनी ज़िंदगी के साथ। Thank you so very much guys, all the best, thank you, tata, bye bye.